हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सीपीएल का मैच नंबर 11 जो कि खेला जाएगा slk vs br, मतलब संत लूसिया किंग्स वर्सेस बारबाडोस रॉयल्स के बीच में जो ग्यारहवां मुकाबला सीपीएल का खेला जाएगा इसके बारे में। ऐसे में, ऐसे में दोस्तों दोनों टीमों की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है, क्या कुछ चेंजेस हो सकते हैं। और मैं बता दूं जब से मतलब ये सीपीएल चल रहा है, सीपीएल का ये वाला एडिशन काफ़ी ज़्यादा गाइस अनएक्सपेक्टेड अनएक्सपेक्टेड चेंजेस हो रहे हैं दोनों टीमों में। मतलब एक एक मुकाबले में तीन तीन चार चार चेंजेस हो रहे हैं, तो ऐसे में काफ़ी ज़्यादा रिक्सी मैच हो जाता है। तो अगर आप लोग इन्फॉर्मेशन ले लेते हो तो ठीक है, वैसे में भी गाइज ऐसा नहीं कहूँगा कि इन्फॉर्मेशन के बदौलत ही आप सिर्फ मुकाबले को खेलो, क्योंकि आप लोगों को मालूम है ये मुकाबले रात में खेला जाएगा। रात में I think साढ़े चार बजे ये मुकाबला होगा। तो ऐसे में अगर जब आप उठ पाते हो तभी इस मुकाबले को खेलना, नहीं तो आप लोग अवॉइड कर सकते हो क्योंकि बहुत ज़्यादा रिक्सी मुकाबला ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को हम लोग पहले तो कर लेते हैं स्टार्ट। यहाँ से मैं बात करता हूँ, यहाँ से देखिए मैच नंबर ग्यारह खेला जाएगा सीपीएल का नौ सितंबर को साढ़े चार बजे, मतलब ये रात में ही साढ़े चार बजे मुकाबला आप लोगों को स्टार्ट हो जाएगा। बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे वेन्यू का, तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे डैरेन सैमी का ये मतलब वेन्यू रहने वाला है। पिच रिपोर्ट सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता चलूँ तो यहाँ आप लोग आप लोग न्यूट्रल सरफेस मान के चल सकते हो, मतलब कि बैट्समैन बॉलर दोनों के यहाँ पे बैलेंसिंग आप लोग कह सकते हो कि यहाँ पे सपोर्ट मिलने वाला है। और ऐसे में ये हो सकता है जो टीम यहाँ पे टॉस जीतेगी फर्स्ट बॉलिंग करना ज़्यादा प्रेफर करेगी, because यहाँ पे चेज करना काफ़ी इजी होता है। अभी मैं आप लोगों को रिकॉर्ड के बेस पे भी दिखा दूंगा। और यहाँ पे जो फास्ट बॉलर होते हैं जिनको हम लोग पेसर्स कहते हैं क्रिकेट के लैंग्वेज में, वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को अच्छा करते हुए दिख सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पे देखिएगा तो टी ट्वेंटी के कुछ मुकाबले खेले जा चुके हैं। दोस्तों उससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ूं आप लोगों से प्लीज़ रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, ये देखो telegram का चैनल है, आप लोग अवश्य यहाँ पे ज्वाइन हो जाना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट बॉक्स में जाना, लिंक मिलेगा, लिंक के थ्रू आप लोग यहाँ पे आ सकते हो। बाय the way देखो किसी रीजन से लिंक वर्क नहीं करता है तो क्रिक टू फाइव एट जीरो भी लिखकर आप लोग मुझको सर्च कर सकते हो। बाकी यहाँ पे आना तो सबसे पहले आप लोग पिंड मैसेज देख लेना, छः जून का मैसेज होगा तो आप लोग सही जगह पे आए हो, because काफ़ी ज़्यादा लोगों ने मेरे नाम से फेक चैनल वगैरह क्रिएट किया हुआ है। तो होप आप लोग बात समझ रहे होगे। बाकी बता दूंगा ये मतलब, मतलब मेरा सेकंड चैनल है, एक जो पहला चैनल था वो स्ट्राइक की वजह से डिलीट कर दिया गया था, dream11 के स्ट्राइक की वजह से, यूट्यूब और telegram दोनों, जहाँ पे कह सकते थे मतलब एक लाख के समथिंग सब्सक्राइबर थे, बट होपफुल मतलब अनफॉर्चुनेटली वो चैनल डिलीट कर दिया गया। तो होप आप लोग सपोर्ट करोगे तो हम लोग नेक्स्ट आईपीएल तक यहाँ भी उतना कर लिया जाएगा। आइए फिर से हम लोग वीडियो पे यहाँ पे वापस आते हैं और देखते हैं यहाँ पे क्या कुछ होता है। देखिए यहाँ पे टोटल अट्ठाईस मुकाबले खेले गए हैं टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के। हुआ यह है बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने महज ग्यारह मुकाबले को वोन किया, वहीं देखोगे चेजिंग करने वाली टीम ने सत्रह मुकाबले को वोन किया। यही मैं अभी आप लोगों को बात समझा रहा था पिच रिपोर्ट में कि जो टीम यहाँ पे टॉस जीतेगी मतलब फर्स्ट बॉलिंग करना ज़्यादा प्रेफर करेगा, मतलब मैं इसका मतलब आप ये समझ सकते हो फर्स्ट बॉलिंग करेगी तो वो चेज करेगी और चेजिंग करना यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर आप लोग देख सकते हो एक सौ साठ रन है और यहाँ पे हाईएस्ट स्कोर देखोगे संत लूसिया जूक्स ने बनाया था दो सौ छब्बीस रन छः विकेट के नुकसान पे। और लोवेस्ट स्कोर की भी बात करते हैं गाइस तो यहाँ पे उन्हीं लोग का है जो कि उनहत्तर रन महज बना के ऑल आउट हो गई थी। अच्छा कुछ और रिकॉर्ड मैं आप लोगों को अभी दिखाता हूँ, यहाँ से आप लोग ध्यान दीजिएगा। देखिए लास्ट पांच मुकाबले जब इस ग्राउंड पे खेले गए हैं तो क्या कुछ होता है, तो यहाँ पे देखिएगा तो जीटी मत V S S L K मतलब Jamaica Tallawahs versus Sant Lucia Kings के बीच में मुकाबला हुआ है। संत लूसिया की टीम ने दो विकेट से मुकाबला जीत लिया है। आप इसमें ये सिर्फ देखो ना बॉलर्स क्या कुछ करते हैं, तो पेसर ने ग्यारह विकेट निकाला, स्पिनर के मात्र चार ही विकेट थे। एक और मुकाबला खेला गया है, अभी दो ही दिन के अंतराल में ये मुकाबले खेले गए हैं, तो मैं आप लोगों को ताज़ा रिकॉर्ड बता रहा हूँ। देखो Barbados versus Trinbago Knight Riders के बीच में मुकाबला हुआ है, इसमें देखो सात विकेट पेसर को और महेश तीन विकेट स्पिनर को मिला है। आप लोग यहीं से अंदाज़ा लगा सकते हो। बाकी ये जो पहले के मुकाबले हैं ये मतलब इंटरनेशनल मुकाबले हैं, तो इस वजह से मैं आप लोगों को नहीं बता रहा हूँ। बाकी अब इन दोनों टीमों के बीच में बात करते हैं, जब आखिरी के पांच मुकाबले जब दोनों टीमों एक दूसरे के विरुद्ध खेलती हैं तो कौन सी टीम का यहाँ पे पलड़ा भारी रहता है। B R V S S L K के बीच में एक मुकाबला हुआ है, आप लोग देख सकते हो बारबाडोस रॉयल्स की टीम ने इस मुकाबले को वोन किया है। अगर मैं आप लोगों को सीधा सीधी बताऊं तो दो मुकाबले बारबाडोस की टीम ने वोन किया है, वहीं यहाँ पे देखोगे तो तीन मुकाबले संत लूसिया किंग्स किंग्स की टीम ने भी वोन किया है। यहाँ पे ये पेसर स्पिनर ज़्यादा मैटर नहीं करेगा बिकॉज ये वेन्यू रिकॉर्ड नहीं है। ये सिर्फ मैं आप लोगों को ये बताना चाह रहा हूँ कि जब ये दोनों team face off head to head खेलती हैं पिछले पाँच मुकाबले में तो क्या हुआ है, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे जब दोनों team overall head to head खेलती हैं, मतलब कि आज तक देखो उन्नीस मुकाबले खेली हैं, इसमें से क्या कुछ हुआ है। संत लूसिया किंग्स की टीम ने सात मुकाबले को वोन किया, वहीं बारबाडोस रॉयल्स की टीम ने बारह मुकाबले को वोन किया है। और आखिरी पांच मुकाबले में मैंने आप लोगों को बताया कि slk की टीम ने आखिरी पांच मुकाबले में से तीन वोन किया, वहीं बीआर की टीम ने आखिरी पांच मुकाबले में से मात्र दो ही मुकाबले वोन कर पाई है। लेकिन यहाँ पे देखोगे तो ओवरऑल बीआर की team slk की टीम से काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को आगे देखने को मिल जाएगी। अच्छा बात करते हैं यहाँ पे जब जब स्कोर मतलब डैरन सैमी इस जो स्टेडियम है उसमें जब जब मुकाबले होते हैं तो क्या कुछ स्कोर बनता है, तो यहाँ से आप लोग थोड़ा सा अटेंशन देना। देखो एक सौ पचास से कम नौ बार स्कोर बना है, एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच में यहाँ पे कह सकते हो नौ बार स्कोर बना है, मतलब बराबर बना है। एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में चार बार स्कोर बना है और एक सौ नब्बे से ज़्यादा यहाँ पे छः बार स्कोर बना है। एज पर लॉजिक दोस्तों यहाँ से मैं आप लोगों को बताऊँ तो सबसे ज़्यादा स्कोर जो बना है वो एक सौ पचास से लेकर एक सौ सत्तर के बीच में आप लोग मान के चल सकते हो। ऐसे में इतना ही स्कोर बनना चाहिए क्योंकि एक सौ पचास से कम नौ बार बना है तो एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच में भी नौ ही बार स्कोर बना है, तो हम लोग एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच यहाँ पे एवरेज स्कोर मान के चल सकते हैं। बात करते हैं यहाँ से slk की टीम की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है। तो बता दूं आप लोगों को, जब रात को आप लोग उठ जाना तभी मुकाबला यहाँ पे ज्वाइन करना, नहीं तो बहुत ज़्यादा रिक्सी मुकाबले हो सकते हैं बिकॉज आप लोगों को मालूम है एक एक मुकाबले में तीन तीन चार चार चेंजेस हो जाता है। तो देखो यहाँ पे जॉनसन चार्ल्स के साथ निरोशन डिकवेला पिछले मुकाबले में आए थे और ओपनिंग किए थे, इससे पहले फैफ डुप्लेसी ओपनिंग कर रहे थे। अब जॉनसन चार्ल्स के बारे में मैंने पिछले वीडियो में भी आप लोगों को कहा था, जाकर मेरी slk वाली वीडियो देख सकते हो। बासठ रनों का स्कोर फाइनली इन्होंने किया था, उससे पहले देखोगे तो बिल्कुल फ्लॉप गए थे, चार चार रन का स्कोर कर पा रहे थे। निरोशन डिकवेला की बात करते हैं तो दस रनों का स्कोर इनके बैट से आया था। श्रीलंका के खिलाड़ी हैं या आप लोगों को अभी मुझे नहीं मालूम विकेट कीपिंग कर रहे हैं कि नहीं सीपीएल में, लेकिन श्रीलंका की टीम से ये विकेट कीपिंग करते हैं। अगर आप लोग सीपीएल लाइव देख रहे हो तो मुझको बता सकते हो। फैफ डुप्लेसिस की बात करते हैं, टीम के कैप्टन है, इससे पहले कैप्टनसी रोस्टन चेज कर रहे थे, पहले मुकाबले में ये नहीं थे तो बाकी पिछले मुकाबले में इनका खाता तक नहीं खुल पाया था, उससे पहले सैंतालीस रनों का स्कोर इनके बैट से आया था।
क्या अकीम अगस्टी की बात करते हैं, यहाँ डोमेस्टिक सर्किट के खिलाड़ी हैं, चार रनों का स्कोर ये किए थे। एज अ ऑलराउंडर डोमेस्टिक में खेलते हैं, लेकिन यहाँ पे सिर्फ बैटिंग से ही इनको आजमाया जा रहा है। रोस्टन चेस की बात करते हैं तो चार रनों का स्कोर इन्होंने भी किया था, बाकी बॉलिंग से ये विकेट लेस चले गए थे। यहाँ पे रोशन प्रमास की बात करते हैं, बाईस रनों का स्कोर इन्होंने किया था, बॉलिंग से इनको एक भी विकेट नहीं मिला था। ये भी डोमेस्टिक सर्किट के खिलाड़ी हैं। अभी मैं आप लोगों को जो आप लोगों को नया नया नाम दिख रहा है इनका मैं ओवरऑल रिकॉर्ड बताऊंगा ताकि आप लोगों का जो डाउट है वो यहाँ पे क्लियर हो सके। अब टीम डेविड टीम डेविड की बात करते हैं, सिंगापुर के खिलाड़ी हैं, यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की नागरिकता ले चुके हैं। अब ऑस्ट्रेलिया की तरफ से इन फ्यूचर आप लोगों को क्रिकेट खेलते हुए दिख जाएंगे। और यहाँ पे इनको काफ़ी नीचे I think S L K की टीम खिला रही है। बहुत ही लाजवाब पावर हिटर है, मुझे लगता है टॉप फोर, फोर या फाइव में खिलाना चाहिए, लेकिन इनको सात आठ नंबर तक खिला रही है तो फिर इनका सेंस कोई बनता नहीं है और बॉलिंग इनसे डलवा नहीं रही है टीम। बीस रनों का स्कोर इन्होंने किया था। बाकी डेविड वीजी की बात करते हैं तो बीस रन का स्कोर इन्होंने भी किया था, बाकी बॉलिंग से दो विकेट इनके हाथ लगे थे। स्कॉट कुगलिन के बारे में बता दूं दोस्तों, देखो पहले मुकाबले में ये वन डाउन खेले थे, उससे पहले यहाँ पे टू डाउन खेले थे और आखिरी मुकाबले में ये नौ नंबर पे आई थिंक बैटिंग करना आए थे, तो बैटिंग से तो कुछ नहीं कर पाए थे और बॉलिंग से तीन विकेट निकाले थे। अभी तक आप लोग देखोगे तो छः विकेट ये निकाल चुके हैं तीन मुकाबले में। अल्जारी जोसेफ की बात करते हो, यहाँ पे ये इनके टीम के तरफ से कह सकते हो हाईएस्ट इस मतलब विकेट टेकर बॉलर हैं। एक विकेट पिछले मुकाबले में मिला था, उससे पहले दो विकेट और उससे पहले चार विकेट इनको मिला था। और यहाँ से जेवन रॉयल पिछले मुकाबले में खेले नहीं थे, सॉरी गाइज, यहाँ पे जेवरन रॉयल खेले थे पिछले मुकाबले में और एक विकेट इनको मिला था। अच्छा, बात करते हैं इनके तरफ से कौन सा प्लेयर ओपनिंग और डेथ में बॉलिंग कर सकता है। तो यहाँ पे देखो आप लोग ओपनिंग के लिए मान सकते हो जेवन रॉयल और अल्जारी जोसेफ को, वहीं डेथ में अल्जारी जोसेफ स्कॉट कुगलिन आप लोगों को बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं। अब देखो ये टीम मतलब अभी तक तीन मुकाबले खेली और देखोगे कितने चेंजेस हुए हैं, टोटल पाँच चेंजेस हो चुके हैं। देखो ये सारे खिलाड़ी मतलब स्टार्टिंग के जो तीन मुकाबले थे इसमें खेले थे जो कि अब बेंच पे जा चुके हैं, तो आप लोग इनका भी देख सकते हो रिसेंट स्कोर। बाकी बात करते हैं इनके तरफ से कौन सा बॉलर अच्छी खासी आप लोगों को ओवर करते हुए दिख जाएगा। तो यहाँ से देखो मतलब जेवन रॉयल को आप लोग एक नाम मान सकते हो, अल्जारी जोसेफ हो गए, स्कॉट कुगलिन हो गए, रोस्टन चेज भी अभी तक अच्छी खासी ओवर कर रहे हैं। बाकी पिछले मुकाबले में मार्क डायल को नहीं खिलाया गया था, अनफॉर्चुनेटली I don't know क्यों नहीं इनको खिलाया गया था, काफ़ी बढ़िया खिलाड़ी हैं। बाकी यहाँ से डेविड वीज भी आप लोगों को अच्छी खासी बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। तो आप ये पाँच चार बॉलर मान के चल सकते हो, चार पाँच बॉलर है इनके तरफ से। बाकी हो सकता है ओवर भी देखो डिवाइड हो, क्योंकि Roston Chase as a allrounder खेलते हैं और डेविड वीजे भी ऑलराउंडर हैं, ठीक है, तो इन लोगों का हो सकता है ओवर यहाँ पे डिवाइड हो। अब बात करते हैं गाइस यहाँ पे दूसरी टीम जो कि बारबाडोस रॉयल्स की टीम होने वाली है, इनके तरफ से बात करते हैं क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है। अब देखो पिछले मुकाबले में क्या कुछ हुआ था, इनके तरफ से भी भैया चेंजेस देखो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो टोटल चार चेंजेस हुआ था पिछले ही मुकाबले में, आप लोग ये देख सकते हो, ये सब आई थिंक पिछले मुकाबले का चेंजेस है। बाकी अभी बात किया जाएगा, देखो फिलहाल बात करते हैं इनके तरफ से पिछले मुकाबले में क्या कुछ प्लेइंग इलेवन थी। तो काइल मेयर्स के साथ क्विंटन डिकॉक ओपनिंग करने आए थे। अब काइल मेयर्स की बात करते हैं तो बावन रनों का स्कोर बैटिंग से इन्होंने किया था, वहीं बॉलिंग भी कर रहे हैं, भले से विकेट लेस चले गए थे, लेकिन देखोगे तो पिछला तीनों मुकाबला इनका हिट था। बाकी वहीं बात करते हैं क्विंटन डिकॉक की, जो कि पिछले मुकाबले में खेलने का मौका मिला था इनको, चौवालीस रनों का स्कोर इन्होंने किया था। बाकी उससे पहले देखोगे तो चौबीस रनों का स्कोर इन्होंने किया था, बाकी पहले मुकाबले में नहीं खेले थे।
अब जो मैंने ये हैच बनाया है, हैशटैग का मतलब होता है कि पहले मुकाबले में जो खिलाड़ी मतलब नहीं कोई खिलाड़ी जो किसी पार्टिकुलर मैच को नहीं खिलाता तो इसके लिए मैंने हैशटैग का यूज़ करता हूँ, ठीक है। तो आप लोग होप समझ रहे होंगे। अब बात करते हैं, देखो डेविड मिलर जो कि टीम के कैप्टन है और पिछले मुकाबले में ये खुद को प्रमोशन भी करके वन डाउन आ गए थे खेलने। इससे पहले ये टू डाउन खेल रहे थे, लेकिन पिछले मुकाबले में वन डाउन खेलने आए थे और साठ रनों का गाइस बहुत ही विस्फोट पारी इन्होंने खेला था। उसके बाद बात करते हैं आजम खान की, जो कि पाकिस्तान के विकेट कीपर है, अट्ठारह रनों का स्कोर इन्होंने किया था। बाकी जैसन होल्डर की बात करते हैं, यहाँ पे देख सकते हो चौदह रन प्लस बॉलिंग से एक विकेट इन्होंने निकाला था, वर्ल्ड क्लास ऑलराउंडर हैं। कॉर्बिन बोच के बारे में बता दूं गाइस, इनको मतलब दो ही रन करने का मौका मिला था बैटिंग था और बॉलिंग ये किए नहीं थे पिछले मुकाबले में। और उससे पहले जो कि ये पहला मुकाबला हुआ था जिसमें 10 रन प्लस बॉलिंग से एक विकेट आप लोगों को दिख रहा है, यहाँ पे ये वन डाउन खेलने आए थे, ठीक है। तो इसी वजह से गाइस मैं कह रहा हूँ सीपीएल एकदम अनएक्सपेक्टेड मुकाबला हो रहा है। कभी कोई खिलाड़ी वन डाउन खेलने आ रहा है तो कभी कोई खिलाड़ी अगर जो चार ओवर बॉलिंग कर रहा है उसको बॉलिंग नहीं मिल रहा है, और कभी जो ओपनिंग आ रहा है उसको नौ नंबर दस नंबर पर धकेल दिया जा रहा है। तो ऐसे में गाइस अभी देखो बहुत ही ज़्यादा रिक्सी मुकाबले हो रहे हैं। तो मैं तो यही कहूँगा अगर आप लोगों का मनी आप लोगों के लिए वैल्यूबल है तो इस इन सब मुकाबले को आप लोग अवॉइड करके चलो, ठीक है गाइस। बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड चेंजेस हो रहा है यहाँ पे। फिर उसके बाद बात करते हैं ओबेड मकोई की, तो आप लोग देख सकते हो दो विकेट इनके हाथ आया था। वहीं ओशन थॉमस देखो पिछले मुकाबले में खेलने आए थे जिनको दो विकेट मिला था, और आई थिंक इनको पहले ही मुकाबले से खिलाना चाहिए था अगर ये फिट फाट थे तो। जस्टिन ग्रिप्स की बात करते हैं, अब I don't know कि ये एज अ बैट्समैन खेल रहे थे या फिर एज अ बॉलर खेल रहे थे। यहाँ तक आठ नंबर तक इनकी बैटिंग ही नहीं आई थी और ना ही इनको बॉलिंग करवाया गया। तो देखो स्टार्टिंग के दो मुकाबले नहीं खेले थे, उससे पहले डीएनबी का मतलब होता है डू नॉट बैट या बॉल, जो समझ सकते हो आप, ठीक है। अगर बैट्समैन है तो बैट्समैन समझ लेना, बॉलर है तो बॉलर समझ लेना। अभी डिस्कस कर लिया जाएगा रिकॉर्ड के बेस पे इनको क्या समझा जाए। हिडन वॉल्स की बात करते हैं तो इनको भी एक भी विकेट नहीं मिला था, विकेट विकेटलेस गए थे, ये भी आए थे पिछला मुकाबला खेलना। और यहाँ से देखो डिवोन थॉमस भी आए थे पिछला मुकाबला खेलने और दो विकेट इनको मिला था। अब इन इनके तरफ से बात करते हैं कि कौन सा खिलाड़ी बेंच पे गया था, तो ये जितने नाम आप लोगों को दिख रहे हैं सारे खेले थे स्टार्टिंग के दो मुकाबले, लेकिन उसके बाद बेंच पे चले गए थे। अनफॉर्चुनेटली यहाँ से गए मुझे सबसे बुरा लग रहा है रकीम कॉर्नवाल के लिए, क्योंकि इनका परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतर आ रहा था, तो इनको नहीं मालूम टीम क्यों बेंच पे भेज दी थी। बाकी देखो ओपनिंग डेथ बॉलर की बात करते हैं तो काइल मेयर्स के साथ ओशन थॉमस को ओपनिंग में मान सकते हो, डेथ में जेसन होल्डर, ओबेड मोकॉय और ओशन थॉमस को आप लोग मान के चल सकते हो। देखो इनके तरफ से बॉलिंग इन्फॉर्मेशन देख लेना, मुझे लगता है जो अच्छी खासी ओवर कर सकता है यहाँ पे से ओबेड मोकोई का नाम मान लेना। बाकी जेसन होल्डर हो गए, और यहाँ पे से मैं बताता हूँ, यहाँ पे से एक नाम आप लोग ओशन थॉमस का भी मान के चल सकते हो। देखो बार बार कह रहा हूँ गाइस, बहुत ज़्यादा मतलब चेंजेस हो रहा है, इतना मतलब अनएक्सपेक्टेड तरीके से चेंजेस टीम कर रही है दोनों कि बिल्कुल कुछ समझ नहीं आ रहा है कि क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है। बैटिंग क्रम भी जो दिखाया जा रहा है उसके अनुसार प्लेयर नहीं आ रहे हैं। वैसे तो हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि आप लोगों को सही से सब कुछ बताया जाए, क्योंकि आप लोगों के लिए गाइस आपका पैसा हमारे लिए भी काफ़ी मैटर करता है। तो होप आप लोग बात समझ रहे होगे। देखो यहाँ से अब थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे ओवरऑल रिकॉर्ड पे आते हैं और प्लेयर्स का यहाँ पे देखते हैं। तो देखो यहाँ पे से एक खिलाड़ी हैं जोसुआ बिशप, देखो इनका रिकॉर्ड देख सकते हो, slow slow left arm orthodox bowling करते हैं, सात मुकाबले में दस विकेट इनके नाम है। कॉर्बिन बोच जो खेल रहे हैं तीस मुकाबले में अट्ठारह विकेट इनके नाम है, right arm fast medium bowling करता है। अब देखो रकीम कॉर्नवाल यहाँ से बैटिंग से और बॉलिंग से दोनों रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, लेकिन अभी जो खेल रहे हैं करंट में काफ़ी अच्छे फॉर्म में थे, अनफॉर्चुनेटली उनको बाहर बैठा दिया गया है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से देखो हैरी टेक्टर के बारे में बताना चाहूँगा आप लोगों को, आयरलैंड से आते हैं, काफ़ी लाजवाब खिलाड़ी हैं, लेकिन ये भी मतलब कह सकते हो इनका भी परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस तो देंगे, लेकिन इनको सही क्रम पे खिलाया जाए तब ना। टीम इनको I don't know क्यों पाँच विकेट छः विकेट तक भी गिर जा रहा था, तो इनको खे मतलब बैटिंग करने के लिए प्रमोशन नहीं मिल रहा था। और खैर पिछला मुकाबला तो खेले ही नहीं था। अब मुझे नहीं लग रहा यार सीपीएल इस तरह से क्यों इस बार हो रहा है, बहुत ज़्यादा ज़्यादा चेंजेस हो रहे हैं, कोई भी खिलाड़ी कभी भी मुँह उठा कर आ जाता है बैटिंग करने बॉलिंग करने, कुछ समझ नहीं आ रहा है। अब देखो slk की टीम से बात करते हैं तो आकिम अगस्टी नाम के खिलाड़ी हैं, लेफ्ट हैंड बैटिंग करते हैं। रिकॉर्ड देखो वनडे डोमेस्टिक का संतावन बावन जीरो एक जीरो, ठीक है। बाकी और यहाँ से कोई भी खिलाड़ी देखो टिम डेविड सिंगापुर से आते हैं, एक सौ इक्कीस मुकाबले दो हज़ार छः सौ इकतीस रन बत्तीस का बैटिंग से इनका एवरेज है। बाकी नीचे आते हैं और कोई देखते हैं नया खिलाड़ी टीम में आया है या नहीं, और कभी कोई आता है तो आप लोग यहाँ से रिकॉर्ड बिल्कुल देख सकते हो गाइस। सारे खिलाड़ी का आप लोग चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड चेंजेस हो रहा है। तो क्या मालूम आज के मुकाबले में भी आप लोगों को तीन चार चेंजेस यहाँ पे स्वाभाविक रूप से होते हुए दिख जाएँ। तो ऐसे में आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वीडियो है और होप आप लोगों को वीडियो समझ में आई हो। और बता दूँ गाइस देखो इस मैच से रिलेटेड कुछ भी मतलब टीम वगैरह और फाइनल अपडेट आता है तो मैं आप लोगों को अपने telegram पर ही बता पाऊँगा, क्योंकि आप लोगों को भी मालूम है काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा चेंजेस हो रहे हैं। तो ऐसे में telegram से जुड़ना आप लोगों के लिए काफ़ी आवश्यक हो जाता है। तो क्रिक टू फाइव एट जीरो लिखकर आप लोग सर्च कर सकते हो, नहीं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन या कमेंट बॉक्स में जाइए, लिंक मिलेगा, लिंक के थ्रू भी आ सकते हो। अच्छा देखते हैं dream11 में हमारी क्या कुछ टीम बन के रेडी हो रही है इस मुकाबले के लिए। बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले विकेट कीपर ऑप्शन है। तो फिलहाल के लिए मैं दो विकेट कीपर लेके चल रहा हूँ, क्विंटन डिकॉक और जॉनसन चार्ल्स। दोनों अपनी टीम की तरफ से ओपनिंग करने आएंगे और एक्सपीरियंस के बेस पे भी दोनों खिलाड़ी बहुत ही अच्छे रहने वाले हैं। तो फिलहाल के लिए दो विकेट कीपर लेकर चल रहा हूँ, लेकिन बता दूं देखो फाइनल टीम है नहीं, फाइनल टीम टॉस के बाद telegram पे ही दे पाऊंगा, तो उसके लिए आप लोग telegram पे अवश्य आ जाना। बात करते हैं यहाँ से बैटिंग सेक्शन की, तो काइल मेयर्स ओपनिंग आ रहे हैं और अभी तक कह सकते हैं सीपीएल में बहुत ही अच्छे टच में दिख रहे हैं। भले से इंटरनेशनल क्रिकेट में फ्लॉप जाते हो लेकिन सीपीएल अच्छा जा रहा है। तो फिलहाल रिसेंट फॉर्म के बेस पे तो इनको रखना काफ़ी कंपलसरी हो जाता है। फैफ डुप्लेसी टीम के कैप्टन है, रिस्पॉन्सिबल खिलाड़ी हैं और बहुत ज़्यादा लीग्स खेलते हैं और एक्सपीरियंस की बिल्कुल कमी नहीं, तो इनको भी रखना एक स्वाभाविक रूप से बहुत ही अच्छा डिसीजन रहेगा। बाकी किलर मिलर पिछले मुकाबले में खुद को प्रमोट भी कर लिए थे और बहुत नीचे खेलेंगे तो चार से पाँच नंबर उससे नीचे नहीं जाएंगे, लेकिन कैप्टन है और ऊपर आ भी रहे हैं। और बाकी अगर मैं इनको हटाकर भी आप लोगों को कुछ दिखाऊं तो यहाँ पे कोई सही पिक दिख भी नहीं रहा था कि आप लोगों को सजेस्ट कर पाऊँ। टिम डेविड है तो भाई तो इनका तो और भी नीचे बैटिंग क्रम चल जा रहा है, आठ नंबर नौ नंबर पे चल जा रहा है। बाकी मार्क डेल अब कुछ पार्ट टाइम बॉलिंग करके दे सकते हैं, अगर खेलेंगे तभी ना इनके बारे में डिस्कस किया जाएगा, तो अभी खेल ही नहीं रहे हैं, तो अगर खेलते हैं तो telegram पे बता दूंगा। तो फिलहाल के लिए किलर मिलर ही टीम में जहाँ पे जगह बना रहे हैं। देखो बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन से, तो जैसन होल्डर चार ओवर की कुछ नहीं तो बॉलिंग करके दे देंगे, डेथ में भी बॉलिंग करेंगे और हिटर भी बहुत अच्छे हैं। बाकी डेविड विजय के भी बारे में वही बोलना चाहूँगा, तीन से चार ओवर करके अभी जब दे रहे हैं तो अच्छे खिलाड़ी हैं, टीम में रख लीजिए। बाकी बैटिंग से भी आप लोगों को कुछ ना कुछ हिट लगा के दे ही सकते हैं। देखो साउथ अफ्रीका के खिलाड़ी हैं, नामीबिया में जाके खेलते हैं, तो क्रिकेट तो साउथ अफ्रीका बॉर्न खून में तो हो गई।
अब रोस्टन चेज को रखा है मैंने, ये भी हो सकता है टू डाउन तक खेले और एक दो ओवर की बॉलिंग करके दे सकते हो तो अच्छे पिक हो जाते हैं। रकीम कॉर्नवाल बहुत ही अच्छा खेल रहे थे, I don't know क्योंकि उनको बाहर कर दिया गया, थर्टी फोर्टी में ही स्कोर कर रहे थे लेकिन अच्छा स्कोर कर रहे थे तो इनको खिलाना चाहिए था टीम को। बाकी बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन से, तो देखो बॉलिंग सेक्शन का जो फुली डिसीजन है ये टॉस पर ही निर्भर रहेगा। फिलहाल के लिए तो Alzarri Joseph, Obed McCoy, Scott Kuggeleijn को मैंने ट्राई कर लिया है, लेकिन अगर ऐसा होता है बारबाडोस रॉयल्स की टीम पहले बॉलिंग करती है तो यहाँ से ओसन थॉमस को लेना भी काफ़ी कंपलसरी हो जाता है जो कि डेथ में बॉलिंग करेंगे। और यहाँ से अगर slk की टीम पहले बॉलिंग करेगी तो स्कॉट कुगलिन, अल्जारी जोसेफ के साथ साथ जे रॉयल का भी एक ऑप्शन है जो हो सकता है डेथ में बॉलिंग करके दे सकते हैं। तो फिलहाल के लिए तो कुछ इस प्रकार की टीम बन के रेडी हो रही है, जहाँ की कैप्टनसी मैंने काइल मेयर्स को ही दिया है सेफ जाते हुए। वाइस कैप्टनसी के तौर पे मैंने रोस्टन चेज को फिलहाल के लिए वाइस कैप्टन अपना ट्राई किया। अगर मैं टीम का प्रीव्यू दिखाऊं फाइनल तो कुछ इस प्रकार का देखने को मिलेगा, जहां captain Kyle Mayers, vice captain Roston Chase. और बता दूं फाइनल टीम है नहीं, फाइनल टीम के लिए बार बार कह रहा हूं आप लोग telegram पे आ जाना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा रिक्सी मुकाबले हो रहे हैं, तो ऐसे में आप लोगों का भाई मनी काफ़ी ज़्यादा वैल्यूबल है, तो होप बात समझ रहे होगे। तो मैंने बार बार बताया, वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में जाइए, लिंक मिलेगा, लिंक के थ्रू आ सकते हो, नहीं तो क्रिक 2580 भी लिखकर आप लोग मुझको सर्च कर सकते हो। बाकी सब्सक्राइबर कम दिख रहे हो तो मैंने बताया है, ठंडी में जब बिग बैश लीग चल रहा था तो अनफॉर्चुनेटली किसी स्ट्राइक की वजह से चैनल को डिलीट कर दिया गया था। तो होप आप लोग बात समझ रहे होगे, आप लोग का सपोर्ट गाइस हमारे लिए काफ़ी मैटर करता है। तो नेक्स्ट आईपीएल तक हम लोग फिर से आई थिंक 1 लाख के समथिंग सब्सक्राइबर कर लिया जाएगा, जो कि पुराने चैनल पे है। बाकी सब्सक्राइबर देखकर प्लीज़ मुझको जज मत करना, लगभग 6 सालों से मैं dream11 खेलता हूँ, बहुत एक्सपीरियंस है गाइस dream11 खेलने का। अब अपने मुंह से मैं खुद की क्या तारीफ करूँ, तो होप आप लोग बात समझ रहे होगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।